Uttar pradesh में 37 लोकसभा सीटें जीतने वाले Akhilesh यादव, दोस्तों इन दिनों Akhilesh यादव का हौसला बुलंद है। Akhilesh यादव जहां भी जाते हैं मजबूती के साथ अपनी बात रखते हैं। Akhilesh यादव जहां भी जाते हैं भारतीय जनता पार्टी पर हमले बोलते हैं। अब Akhilesh यादव पहुंच गए बंगाल। ममता बनर्जी ने एक कार्यक्रम रखा अपने शहीद कार्यकर्ताओं की याद में, Akhilesh यादव को आमंत्रित किया तो Akhilesh यादव पहुंच गए। अब कार्यक्रम कुछ ऐसा था कि वहां बारिश होने लगी, लाखों लोग कार्यक्रम में मौजूद थे, बारिश हो रही थी, लेकिन एक भी कार्यकर्ता, एक भी नेता कार्यक्रम छोड़कर दोस्तों गया नहीं। खुद Akhilesh यादव बारिश में भीगते रहे, लेकिन उन्होंने कार्यक्रम स्थल नहीं छोड़ा। सारे नेता बारिश में भीग चुके थे और इसके बाद Akhilesh यादव का भाषण होता है। अपने भाषण में Akhilesh यादव ममता बनर्जी की खूब तारीफ भी करते हैं और उसके बाद Akhilesh यादव कुछ ऐसा कह देते हैं जो दिल्ली को बेचैन कर देता है। Akhilesh यादव कहते हैं कि यह सरकार जाने वाली है, यह सरकार गिरने वाली है।
जो सत्ता में लोग हैं दिल्ली में और दिल्ली के इशारे पर जो लोग बैठे हैं जगह-जगह पर, वो लगातार षड्यंत्र कर रहे हैं। लेकिन मैं जानता हूं आपका साहस, आपकी बहादुरी, आपका साहस जो दीदी के साथ है, वो हर षड्यंत्र का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। देश को ऐसी ताकतें हैं जो विभाजनकारी राजनीति के नाम पर बांट करके हमेशा के लिए राज करना चा-, चाहती हैं, लेकिन ऐसा करने में वो कुछ समय के लिए कामयाब भी हो जाएं, पर आखिरकार वो हारेंगे, क्योंकि गलत मंसूबे कभी कभी अपनी मंजिल नहीं पाते हैं। जो इंसान और इंसाफ के साथ खड़े होते हैं, जीत आखिर उन्हीं की होती है। जो नकारात्मक लोग अंदर से डरे होते हैं, वही साजिश करते हैं। मुखबरी का काम तो कर सकते हैं, लेकिन सामने की लड़ाई लड़ करके जान देने की हिम्मत उनमें कभी नहीं।
अब दोस्तों Akhilesh यादव की बात आपने सुनी, Akhilesh यादव ऐसा क्यों कह रहे हैं? और बात सिर्फ Akhilesh की नहीं है। Akhilesh यादव Uttar pradesh में बेहद मजबूत हैं, ममता बनर्जी बंगाल में मजबूत हैं। Akhilesh यादव के स्टेटमेंट से पहले दोस्तों याद कीजिए, शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत वो भी कुछ ऐसे इशारे कर चुके हैं और लालू प्रसाद यादव वो भी ये बता चुके हैं कि ये सरकार अगस्त में गिर जाएगी। अब दोस्तों जब इंडिया गठबंधन के तीन बड़े दलों के नेता इस तरह से बयान दे रहे हैं तो उसके पीछे कुछ ना कुछ वजह जरूर होगी।
दोस्तों, अखिलेश यादव को आपने देखा होगा इन दिनों Uttar pradesh जीतने के बाद अखिलेश यादव एक तरफ संसद में बड़े एक्टिव नजर आते हैं, Uttar pradesh के मुद्दों पर मुखर नजर आते हैं और देश के अलग-अलग राज्यों में भी जा रहे हैं। हाल ही में वो महाराष्ट्र में उन्होंने समाजवादी पार्टी के नेताओं के साथ मीटिंग की और अब वो बंगाल पहुंचे, जहां ममता बनर्जी के मंच पर अखिलेश यादव ने ऐसा भाषण दिया जो सुर्खियों में छा गया। अखिलेश यादव का यह कहना कि सरकार संकट में है, सरकार गिर जाएगी, यह भारतीय जनता पार्टी को बेचैन करने के लिए काफी है दोस्तों। अब दोस्तों, जब दो से ढाई महीने बाद देश के अलग-अलग राज्यों में विधानसभा चुनाव होना है, ऐसे में अखिलेश यादव का पूरे देश का दौरा करना और महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा, इन तमाम राज्यों में जो विधानसभा का चुनाव होना है, उससे पहले संकेत ऐसे हैं कि महाराष्ट्र और हरियाणा, इन दो राज्यों में समाजवादी पार्टी अपने प्रत्याशी भी उतारेगी। यानी अखिलेश यादव ने यह तैयारी कर ली है कि अब वो समाजवादी पार्टी को पूरे देश में मजबूत करेंगे और इसीलिए ममता बनर्जी के राज्य पश्चिम बंगाल में जाकर अखिलेश यादव ने एक मैसेज देने की कोशिश की है कि समाजवादी पार्टी अब पूरे देश में अपनी ताकत को बढ़ाएगी। और अखिलेश यादव का सरकार पर यह टिप्पणी करना कि सरकार खतरे में है, ये, ये भी बताने के लिए काफी है कि संसद में अभी कई खेल होने बाकी हैं और इंडिया गठबंधन अंदर ही अंदर दोस्तों कोई ना कोई खिचड़ी जरूर पका रहा है जो narendra modi के लिए बड़ी मुश्किल साबित हो सकती है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या अखिलेश यादव जो कह रहे हैं, जो लालू कह रहे हैं, उनके दावों में सच्चाई है? क्या वाकई narendra modi की सरकार पर कोई संकट है? क्या वाकई टीडीपी और जेडीयू अलग रास्ते तलाश सकते हैं? आपकी सोच और आपकी सियासी समझ जो भी कहती हो, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर भेजिएगा।